भाषा शब्द संस्कृत की भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना। अतः भाषा वह है जिसे बोला जाए। पशु पक्षियों की बोली भी भाषा कही जानी चाहिए। प्रत्येक जीवधारी किसी न किसी प्रकार की भाषा का प्रयोग करता है, परंतु हम उनकी भाषा को, उनकी बोली को भाषा नहीं कह सकते, क्योंकि उनकी भाषा केवल सांकेतिक होती है, जबकि हमारा तात्पर्य मनुष्यों की लिखित भाषा से है। भाषा का लिखित रूप मात्र सांकेतिक न होकर विचारों एवं भावों को व्यक्त करने का माध्यम का कार्य करता है। विचार और भाव विनिमय के माध्यम के लिखित रूप को ही हम वास्तव में भाषा कहते हैं। इस प्रकार मनुष्य के भावों, विचारों और उसके अभिप्रेत अर्थों की अभिव्यक्ति के ध्वनि प्रतिमान साधन को भाषा के रूप में जानते हैं। भाषा के संबंध में कहा है, यादृच्छिक ध्वनि प्रतीकों की वह व्यवस्था जिससे विचारों का आदान प्रदान करते हैं, भाषा कहलाती है। कहने का आशय यह है कि भाषा ध्वनि प्रतीकों की एक ऐसी व्यवस्था है जिसके माध्यम से मनुष्य एक दूसरे मनुष्य के साथ अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, अपने विचारों की अभिव्यक्ति करते हैं। भाषा के कुछ लक्षण हैं जो निम्न प्रकार है। पहला जो लक्षण है वह है मानव मुख से निश्चित। मानव मुख से निकलने वाली ध्वनि संकेतों की समष्टि अर्थात संपूर्ण व्यवस्था को भाषा कहते हैं। जैसे यदि हम देखें तो पशु पक्षियों की बोलियाँ, अंग आदि संचालन द्वारा भाव प्रकाशन तथा निरर्थक समूह को भाषा नहीं कहा जा सकता है। कहने का आशय यह है कि भाषा मानव मुख से निःसृत ध्वनि संकेतों की संपूर्ण व्यवस्था का नाम है। दूसरा लक्षण है संप्रेषण का साधन। भाषा के द्वारा ही एक व्यक्ति अपने भावों एवं विचारों की अभिव्यक्ति द्वारा अपने विचार अन्य व्यक्तियों तक पहुँचा सकता है। तीसरा जो भाषा का लक्षण है वह है निश्चित ध्वनि रूप। भाषा की ध्वनियों का एक निश्चित रूप होता है, अन्यथा ध्वनियों के अर्थ बदलते रहते हैं और वे एक निश्चित प्रयोजन की अभिव्यक्ति नहीं कर पाते हैं। इसलिए भाषा का एक निश्चित ध्वनि रूप होता है। साथ ही प्रत्येक ध्वनि का अर्थ पूर्व से ही निर्धारित होता है, जिससे कि व्यक्ति उसके अर्थ को समझ सके। इसलिए प्रत्येक ध्वनि का अर्थ पूर्व में निर्धारित होता है। चौथा, इस आगे का जो लक्षण है वह है सामाजिकता। सामाजिकता भाषा का उद्भव और विकास मनुष्य की सामाजिकता के फलस्वरूप हुआ है। परस्पर में एक दूसरे से सहयोग, संपर्क और विचार विनिमय की आकांक्षा ने ही भाषा का विकास किया है। भाषा व्यक्ति और समाज को जोड़ने वाली एक प्रमुख कड़ी के तौर पर जाना जाता है। मनुष्य समाज में रहकर ही भाषा का अर्जन करता है, संवर्धन करता है और विकास करता है। कहने का आशय यह है कि समाज में रहकर ही भाषा का विकास होता है। भाषा का अर्जन, भाषा का संवर्धन और भाषा का विकास समाज में रहकर ही किया जा सकता है। अगला जो भाषा का लक्षण है वह है अर्जित संपत्ति। भाषा मनुष्य के पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त नहीं होती। एक बच्चा अनुकरण और अभ्यास के द्वारा भाषा सीखता है। कहने का आशय यह है कि भाषा अर्जित की जा सकती है। भाषा परंपरागत रूप से पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त नहीं। हिंदुस्तानी बच्चा जिसका लालन पालन और पोषण इंग्लैंड में हो तो वह बच्चा अंग्रेजी भाषा भाषी होगा। स्पष्ट है कि बच्चा जन्म से कोई भाषा नहीं जानता है। भाषा अर्जन की प्रक्रिया सतत रूप से चलती रहती है। कहने का आशय यह है कि भाषा एक अर्जित संपत्ति के रूप में है। अब जब हम भाषा के बारे में कहते, भाषा की अर्थ और परिभाषा के बारे में बात करते हैं तो भाषा विचार की अभिव्यक्ति के लिए व्यक्त ध्वनि संकेतों के व्यवहार को कहते हैं और भाषा एक सामाजिक क्रिया है तथा किसी व्यक्ति विशेष की कोई रचना नहीं। भाषा के भाषा के मुख्यतः चार स्कंद है, वक्ता, श्रोता, शब्द और अर्थ। इन चारों स्कंधों को स्पष्ट करते हुए हम कह सकते हैं कि मनुष्य और मनुष्य के बीच वस्तुओं के विषय में अपनी इच्छा और मति का आदान प्रदान करने के लिए व्यक्त ध्वनि संकेतों का वह जो व्यवहार होता है, उसे भाषा कहते हैं। भाषा के अपने विविध रूप हैं। समाज में जिस क्षेत्र में ये बोली जाती है, उसके आधार पर उसके क्षेत्रीय रूप और उसके विस्तृत रूप के आधार पर भाषा के विविध रूप पहला है बोली। विचारों की अभिव्यक्ति के लिए मनुष्य द्वारा व्यक्त ध्वनि संकेतों के व्यवहार को भाषा कहते हैं। बोली भाषा का वह रूप जिसका व्यवहार सीमित क्षेत्र में अर्थ होता है, अर्थात क्षेत्रीय भाषा को ही हम बोली कहते हैं। बोली को लक्ष्य करके विद्वानों ने कहा है और लोक में एक कहावत है कि कोस कोस पर पानी बदले, चार कोस पर वाणी। कहने का आशय यह है कि भाषा का रूप परिवर्तनशील है और हर चार कोस के अंतर पर आपको भाषा का रूप परिवर्तन से युक्त मिलेगा। कहने का आशय यह है कि भौगोलिक रूप से हम एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाते हैं तो उसका रूप निश्चित तौर से बदला हुआ लगता है। इस तरीके से भाषा का वह रूप जिसका व्यवहार सीमित क्षेत्र में होता है, वह बोली कहलाती है। कभी कभी कोई साहित्यकार बोली को साहित्यिक रूप प्रदान करके उसको उपभाषा का रूप भी प्रदान कर देता है। जब हम साहित्य के इतिहास पर दृष्टिपात करते हैं, भाषा के इतिहास पर दृष्टिपात करते हैं तो हमें नज़र आता है कि मलिक मोहम्मद जायसी और भक्त कवि सूरदास ने अपनी अपनी भाषाओं का प्रयोग करते हुए, जैसे मलिक मोहम्मद जायसी ने अवधी को और भक्त कवि सूरदास ने ब्रज भाषा को अपनी रचनाओं के द्वारा विभाषा या उपभाषा का स्वर प्रदान करने में महत्वपूर्ण योगदान योगदान किया है। ब्रज को तो ब्रज भाषा ही कहा जाने लगा है। दूसरा जो हमारा भाषा का रूप है, वह भाषा का रूप है विभाषा। विभाषा कोई बोली अपना क्षेत्र विस्तृत करके परिमार्जित हो जाती है तथा परिनिष्ठित रूप में प्रयुक्त होने लगती है तो वह विभाषा कहलाती है। एक क्षेत्र विशेष के निवासियों का बोली लिखी जाने लगती है, तब वह विभाषा कही जाने लगती है, जैसे अवधी, ब्रजभाषा और बुंदेली। उसके बाद है उपभाषा। विभाषा का एक अन्य रूप उपभाषा है। विभाषा और उपभाषा के विकास की कहानी समान है। इनको कुछ लोग प्रांतीय अथवा क्षेत्रीय भाषा भी कह देते हैं। हिंदी में कई लेखक विभाषा को उपभाषा अथवा प्रांतीय भाषा भी कहते हैं। अगला जो भाषा का विविध भाषा का जो रूप है, वह है राष्ट्र भाषा। जब किसी भाषा को समस्त राष्ट्र की भाषा मान लिया जाता है, तब वह राष्ट्रभाषा कहलाती है। जब कोई बोली विभाषा का रूप धारण कर लेती है और फिर क्रमशः साहित्यिक रचना का माध्यम बनकर भाषा का रूप धारण कर लेती है और फिर अपनी लोकप्रियता के फलस्वरूप समस्त राष्ट्र में विचार विनिमय का माध्यम बन जाती है, तब वह राष्ट्रभाषा के पद को प्राप्त कर लेती है। कुछ विद्वानों की ये राय है कि राष्ट्रभाषा वह भाषा है जिसे राजकीय क्षेत्र में समस्त राष्ट्र के कार्य संचालन की स्वीकृति प्राप्त है। हमारे विचार से भाषा राजकीय नहीं है, राष्ट्र के सामाजिक संपत्ति के तौर पर है। राजकीय क्षेत्र में प्रयुक्त भाषा राजभाषा कही जानी चाहिए, राष्ट्रभाषा नहीं, क्योंकि यह जरूरी नहीं है कि राजभाषा और राष्ट्रभाषा के दोनों पदों को एक ही भाषा प्राप्त हो। उदाहरण के लिए हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है, क्योंकि ये जन जन का कंठहार है, परंतु वह राजभाषा के आसन पर अभी तक प्रतिष्ठित नहीं हो पाई।
हमारे देश में, भारत में कोई राष्ट्रभाषा ही नहीं है, ऐसा नहीं। देश की कोई भाषा ही नहीं है, ऐसा नहीं है। हमारे विचार से राजनेता भले ही राजभाषा के प्रश्न को लेकर आपस में संघर्षरत रहे हो, परंतु हिंदी सुनिश्चित रूप से भारत की राष्ट्र भाषा है। इस प्रकार राष्ट्रभाषा वस्तुतः भाषा का वह व्यापक रूप है जिसका व्यवहार समस्त राष्ट्र में होता है। राष्ट्रभाषा वास्तव में देश की संस्कृति, देश के आदर्शों तथा देशवासियों की आकांक्षाओं की अभिव्यक्ति करती है। वही भाषा राष्ट्रभाषा बन सकती है जिसमें ये सामर्थ्य हो कि वह देश के विभिन्न भागों के निवासियों के मध्य संपर्क स्थापित कर सके तथा अन्य उपभाषाओं एवं विभाषाओं की प्रगति में सहायक बन सके। अंतिम जो भाषा का रूप है वह राजभाषा। राजकीय कार्यालयों, राज आज्ञाओं आदि में प्रयुक्त भाषा ही राजभाषा कहलाती है। प्रत्येक स्वतंत्र राष्ट्र की राजभाषा ही प्राय उसकी राजभाषा होती है, क्योंकि उसी के माध्यम से वहाँ का राजकार्य चलता है। राजकीय कार्यालयों, लेखों और पत्र व्यवहार में उसी राजभाषा का प्रयोग होता है और राज आज्ञाएँ उसी भाषा में प्रसारित होती है। किंतु परतंत्रता के दौर में राष्ट्रभाषा तथा राजभाषा भिन्न भिन्न रही है। उदाहरण के लिए स्वतंत्र भारत में राष्ट्रभाषा तथा राजभाषा हिंदी है, किंतु मुगलों के शासनकाल में राष्ट्रभाषा हिंदी होते हुए भी राजभाषा फारसी थी। इसी प्रकार अंग्रेजों के शासनकाल में हमारी राष्ट्रभाषा तो हिंदी थी, किंतु राजभाषा अंग्रेजी थी। इस प्रकार भाषा के विविध रूप है जो हमारे सामने हैं। धन्यवाद।